मुड़लाना की ये धर्ती जहां आई देश की बेटियों के समर्थन में जो पंचायत है उस पंचायत में पहुँचे इस छेत्र के और आसपास के सभी छेत्रों से आई लोगों का बहुत बहुत धनेवाद क्योंकि ये हक हकूँक की और पगड़ी की लड़ाई है तो मैं इस मंच का और इस मंच के जो आई जख हैं जिनोंने मुझे और इस मंच पर उपढ़ती सभी साथियों को यहां बुलाने का प्रयास किया हमारे भाई जैन चोधरी जी हमारे गवर्णर साफ सत्पाल मलिक जी गुर्णाम सिंग चडूनी जी भाई पुष्पेंदर जी भाई सत्पाल मलिक जी सत्पाल चोधरी जी और कमल ब्राड़ा जी जो हमारे साथ चलके आए हमारी बैन सुमन उड़ा जी जो आइसे मंच की सोबा बढ़ा रहे हैं और हमारे ओलम्पियक भाई बजरंग पुनिया जो यहां हमारे बीच उपस्तित है क्योंकि मुझे जाना है मेरे पास आजमगण में एक प्रोग्राम है मगर मेरी दिली इच्छा थी कि जहां अन्याय के खिलाब बिबुल बोजेगा मैं उस लड़ाई को मजबूत करने के लिए आऊंगा तो मैं आप यहां सब को नमस्कार करता हूं जैभीम करता हूं इसलिए करता हूं कि जहां एक तरफ देश की केंद्र की सरकार और जहां सभी पर देशों में भारत जन्ता पर्टी की सरकार है वो इस अन्याय के समर्थन में खड़ी है वही इस देश की किसान का मेरी कौम जो हमेशा से अन्याय के चाहे वो अंग्रेजों का अन्याय हो या किसी और का अन्याय हो जिन्होंने हमेशा मुकाबला किया उन कौमों ने फिर मांग सम्मान और पकड़ी की इस लड़ाई में आवाई दिये उस लड़ाई को मजबूत करने की जिम्मदारी हम सब की है मैं यहाँ मंच पर और मंच के सामने आसपास के महौल को भी देख रहा हूँ बहुत गुसा है लोगे अंदर बहुत तकलीफ है लोगे अंदर अगर आज अलान हो जाए तो दिल्ली में बैठे बादशा को ये खबर लग जाएगी कि कुछी घंटों में जो है सारे बोटर सील करने पड़ेंगे यह तागत है किसान कमेरों की लेकिन सवाल यह है कि आज मुकामला किससे है और आज हाला सक Krfund को भी समझना और देखना पड़ेगा अगर मुकामला उन लोगों से वजता है जिनमें चरुतन है जिनका जमीर जिंदा है जिनके अंदर इंसानियत है तो मुझे लगता है उनसे मुकामला करने के लिए पहलवान का भी थे लेकिन मुकामला उनसे है जो बहन बेटियों की आवाज को इस अन्यार को दिल्ली की कुछी में बेट के नहीं देख रहे हैं यह देखने नहीं चाहते मैंना उनको ताकत वर मानता हूं और नहीं मैं बानता हूं कि उनके नेत्रत में देश की बहन बेटिया स्वक्षित हैं आपने देखा कि आज जो हम लोग इकठा हुए हमारा दर्द यहाए कि अग्ठाइस मही को क्या हुआ जब अठाइस मही को वो बेटिया जिन्होंने देश का नाम रोशन किया जब अठाइस मही को महिला पंचाथ के लिए निकली तो उन्हें क्या सहना पड़ा किस तरह से गुंडो जैसा बरता उनके साथ हुआ और पूरी सरकार में हमारी पगड़ी का तमाशा देखा और हमें बेजज़त किया दिल्ली से उस अठाइस को हम लोग नहीं भूले हमारी पगड़ी हमारी इज़त है हमारी बेहने हमारी मां उनका सम्मान और अगर हम अपनी बेहनों के सम्मान की रक्षा नहीं कर पा रहे हैं हमारा जीमन बेकार है यह एलान करने के लिए आज हम लोग याँ आए और जो जूट तबान तरह का फैलाए जा रहा है कि एक जाती के लोग लड़ रहे हैं ऐसा जूट किसान अंदुल में भी फैलाए गया ऐसा जूट हर अंदुल में पैला जाता है लेकिन आप किसान सरकार जुगेगी और वो आरोपी में रहेश होगा वो जेल भी जाएगा उसको सजा भी होगी यह बात आप याद रखना यह किसान कमेरों की धर्ती भी है और बावा साव प्रेट कर सर छोटू राम चोजरी चर्म सिंधियों तमाम मापरूस जिन्होंने अपने इस किसान कमेर वर्क पहाग अधिकार के लड़ाई लड़ी आज उनकी एकता को फुलंद करने के लिए आम लोग आए और हम यह मानते हैं कि सरकार से बिना एकता के नहीं जीता जा सकता है वो एकता जो इनकी जरे उखार देगी और वो एकता एक मातर एकता है किसान कमेरों की एकता गाव म और हग अकूक की लड़ाई सड़क पे लड़ेगा अपने नेताओ के अपने लीडर के हग अकूक उनके निर्देश में काम करेगा तो मेरा एमानना है कि आज नहीं तो बहुत जल्द ये सरकार घुटनों पे आएगी और देश के प्रदान मंतरी फिर से माफी मांग किसानो से कमेरों से महिला पहलवानों से हमारे पुरुष पहलवानों से हमारे कोचे से सबसे माफी मांगेंगे और ये कहेंगे कि हमने गल्द दिगी हमने गुंड़ेगा आरोपी का साथ दिया और मेरा एमानना है जैसे जैसे आपकी पंचायत मढएंगी जैसे जैसे आपका धंड को अपनी बेहनों के सम्मान में इकत्था कर लेना चाहिए जब बात आन पर आजाए जब बात इचक पर आजाए तो फिर हमें अपने नाग को नहीं देखना चाहिए अपनी फकड़ी को नहीं देखना चाहिए हमारी फकड़ी हमारी बेहने हमारी हमारा गोर हमारा सम्मान मैं कि आपनी बेटियों के सम्मान की रख्षा नहीं कर पाएं तो घर जागे अपनी बेटियों को क्या जवाब दे पाएंगे ये भी सवाल अब आपसे करना. आज हमें अपनी पध्डि की नहीं, अपनी एक्दा को मजबोत करने की जरुत हैं. हमें व dopamine बनने की नहीं, हमें और फिर कोई ताकदवर हमारी पगड़ी से ना खेल पाए इस बात का भी ध्यान लखना इस बात की विज्चत रखनी है आज ही जिम्मेदारी हमारे कंदों पैस सब लोगों के इसलिए मैं आप से कहना चाहता हूं अगर वाके में जीत रहा है तो एक जुठों के लड़ो और ह हमारे पास गार्जन के रूम में गवर्नर साथ बैठे हैं दो तील मसले जो उन्होंने उठा रखे हैं चाहिए वो फुल्वामा का हो या किसानों के लिए मस्पी की गारंटी का हो या मजदूरों के लिए नियुंतम वेतन का हो वो तभी कामियाब हो पाएगा जब हम इस ल सब्सक्राइब हैं बजर यहां बैठे हैं पूछ लो जी दिन से हम लोग लड़ना हमने सुरुवात किया था एक दिन मुझसे गल्दी हुई क्योंकि हमारे लोगों ने जारकण में सभा रखी हुई थी मैं एलान करके कह रहा हूं देश के प्रदान मंतर जी सुनेंगे अग जो हुआ मुझे उस बात की टीस जीवन के आखरी च्छंड तक रहेगी कि किस तरह खोन के आसूं इन लोगों ने रहे लेकिन उसका बदला लेना उसका एक मातर कारण इस तरीका यही है कि हमें उस किसाल कमेरे की आवाज को मजबूत करना है और मैं आप से कहना चाहता हूं हमारे खाट के लोगों से मैंने कहा कि कट्टे होके लरोाई कट्टे होके अगर फीर दोरा राम मुकाबला इमानदार लोगों से होता तो फैनवान बहुत है और मुकाबला अगर गुद्ड़े से मावाली उसे तार्छा से है तो दिहास गवाए भारत का कि जोंगे अंग्रेलों के दाřख खटे किये वोई सरकार के दाज भी खटे करके दिखाये में उप्धाई के कि उसको जेल भी भेदेगी आप मेरी बात को याद रखना बस मैं आपसे ये कहने के लिए आया हूँ और यहाँ जो हमारे समारी नेता है भीमारी में आजाया समाज पर्टी के उनसे भी कहना चाहता हूँ ये हाका कूप की लडाई है मैं आपसे कह रहा हूँ बुलावा नहीं भेजा जाएगा कोई पंचायत हो तन्बंध धंसे और इतनी तागत से लुरना की धियास आपको याद रखे कि आपने बेहनों के शमान की रख्सा करी और जहां आख देगी पंचायत फिर कहा रहा हूं इक टे रहना एक जूट रहना बंद मुठी रहना जहां आबाज देगी जहां किसान कमेरों के आवाज पर पसीना भाएगा मैं आपसे व्यादर करता हूं कि अपने खून के एक बुल बेहनों के सम्मान में हम लोग देने क क्वा काम करें। आख ऑद अगर आप 590 कि घ्रचके लाना है मीडिया की लोग सुने ना तो इतना दम भी रखता है कि खीच पा सब्सक्राण़ को मांते हैं टॉर्स है कि इसले चुपने अगर स्वग्धान को ना मांते हैं इतनी जाय नहीं देते हैं कि हमारी फंडी से केल ले वह बहुत बहुत अन्यवाद जैजवान जैगिसान हमारी एकता जिंदाबाद किसान का मेरा जिंदाबाद